तो सबसे पहले good afternoon class, welcome to Azilite online classes. ठीक है, आज का जो हमारा टॉपिक है वो आप हम बात करेंगे गुप्ता या decline of Gupta, Gupta period and and post Gupta period. ठीक है, हम किसके ऊपर बात करेंगे? हम बात करेंगे गुप्ता पीरियड और पोस्ट गुप्ता पीरियड के ऊपर बात करेंगे हम लोग। ठीक है, तो गुप्ता पीरियड की अगर मैं बात करूं, गुप्ता पीरियड और पोस्ट गुप्ता पीरियड की मैं बात करूं, ठीक है, तो गुप्ता पीरियड और पोस्ट गुप्ता पीरियड की बात करूं तो गुप्ता पीरियड हम लोगों ने अप्रोक्सीमेटली पढ़ लिया था और हमने क्या बोला था कि जो पूरा का पूरा इंडिया था, ये सपोज करो इंडिया था, इसको हम लोगों ने क्या किया था कि इंडिया जो था इस यहाँ तक, कहाँ तक, कावेरी वाला जो एरिया था, यहाँ बतकल के साथ, बाताकाता के साथ, या ये वाला जो हिस्सा था पूरा किसके पास चला गया था, ये वाला हिस्सा, वो सारे गुप्ताज हुआ करते थे। कौन हुआ करते थे? गुप्ताज हुआ करते थे। उसके बाद हुणों का इन्वेंशन होता है। कौन आते हैं? हुण। हुण आते हैं और गुप्ता को डिफाइन करते हैं। और जब डिक्लाइन ऑफ गुप्ता होता है तो जब इंडिया वो छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड होना शुरू हो जाता है, अलग अलग जगह अलग अलग राजाज बढ़ने शुरू हो जाते हैं। ठीक है, तो इसी के ऊपर पूरे के पूरे हम लोग गुप्ता कल हम लोग पढ़ा था। आज हम बात करेंगे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, that is जो गुप्ता एज के अंदर उसका जो गोल्डन पीरियड कहा जाता है, गुप्ता को क्या कहा जाता है? Gupta is known as the golden period of Indian history, स्वर्णिम इतिहास, भारत का स्वर्णिम इतिहास कहा जाता है। तो इसे स्वर्णिम इतिहास क्यों कहा जाता है? क्वेश्चन आता है कि स्वर्णिम इतिहास क्यों कहा जाता है? क्योंकि गुप्ता पीरियड के टाइम, गुप्ता पीरियड के टाइम क्या हुआ था? एजुकेशन डेवलप हुई थी, एजुकेशन डेवलप हुई जिसे क्रिएटिविटी, क्रिएटिविटी डेवलप हुई, एजुकेशन डेवलप हुई जिससे क्या हुई, क्रिएटिविटी डेवलप हुई लोगों के अंदर, और बहुत सारे चीजों का डेवलप हुआ, जैसे science and technology, science and tech की डेवलपमेंट हुई इस टाइम। उसके बाद गुप्ता एज के अंदर लिटरेचर, लिटरेचर की डेवलपमेंट हुई। तीसरा आर्ट एंड आर्टिकल्चर, ठीक है, कौन सा? आर्ट एंड आर्किटेक्चर, ठीक है, आर्ट एंड आर्किटेक्चर जिसकी जो डेवलपमेंट थी वो इस कार्यकाल के अंदर होती है। किस कार्यकाल के अंदर? गुप्ता एज के अंदर। ये तीन तीन इंपॉर्टेंट चीजें जो डेवलप हुई थी, ठीक है, एक तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की डेवलपमेंट हुई, दूसरा लिटरेचर की डेवलपमेंट हुई, और तीसरा आर्ट एंड आर्किटेक्चर की डेवलपमेंट हुई। मैं बात करूंगा जो फेमस चीजें हैं, जो हुई है। सबसे पहले हम बात करते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी की। अगर हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करें तो बहुत सारे फेमस साइंटिस्ट, बहुत सारे फेमस साइंटिस्ट जो थे, जो गुप्ता एज के अंदर आए थे और गुप्ता एज के अंदर उन्होंने क्या किया था, आ, काम किया था और उनको उन्होंने साइंस को डेवलप किया था। सबसे इम्पोर्टेंट जो व्यक्ति था, बहुत सारे लोग थे, सभी इंपॉर्टेंट जिनकी मैं बात करूंगा सारे के सारे इंपॉर्टेंट ही हैं, लेकिन एक इंपॉर्टेंट मतलब बार बार बात करेंगे। कुछ लोग जो इंपॉर्टेंट थे लाइक आर्यभट्ट, आर्यभट्टा या आर्यभट्ट जो था वो कंटेम्प्रेरी था गुप्ता एज के। किसके कंटेम्प्रेरी था? गुप्ता एज के। आर्यभट्ट समझते हो कि हमारी पहले सैटेलाइट कौन सी थी? आर्यभट्ट है ना। तो आर्यभट्ट के आपने बात, बात जानते हो, जिन्होंने जीरो की खोज की थी, इन्वेंशन ऑफ जीरो। उसने कहा क्या लिखी, किसकी इन्वेंशन की थी? इन्वेंशन ऑफ जीरो की, की थी किसने? आर्यभट्ट ने, ठीक है। और इसने आ, एक बुक लिखी है जिसका नाम है शून्य सिद्धांत। शून्य सिद्धांत, शून्य सिद्धांत जो बुक है वो किसने लिखी है? That book written by Aryabhata, ठीक है, ठीक है। कौन सी बुक? शून्य सिद्धांत जो है वो किसने लिखी है आपकी? आर्यभट्ट ने। एक और दूसरी बुक लिखी है इसने, आर्यभट्टयम। आर्यभट्टयम दो बुक्स इंपॉर्टेंट है जो लिखी हुई है आर्यभट्ट ने। एक ही शून्य सिद्धांत, ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, एसएससी में कई बार पूछी जा चुकी है, ठीक है। आर्यभट्ट और आ, दूसरी कौन सी आपकी? शून्य सिद्धांत और आर्यभट्टयम। तो दो इंपॉर्टेंट बुक हैं जो लिखी हुई हैं आर्यभट्ट ने। तो आर्यभट्ट एक मैथमेटिशियन से रिलेटेड था और उन्होंने जीरो की खोज की थी, ठीक है। The value of decimals जिसकी हम बात करते हैं कि उन्होंने उसकी खोज की थी, तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए। पहला ही आर्यभट्ट। सेकंड आपका, ठीक है, दूसरा कौन सा है ये लिख लिया गया, आर्यभट्टयम एंड शून्य सिद्धांत। तो आर्यभट्टयम एंड शून्य सिद्धांत किसने दिया था? वो दिया था आपका आ, आर्यभट्ट ने, ठीक है। उसके बाद है बारामीर, ठीक है, कौन सी है? बराहा, ब्राह्मीर। ब्राह्मीर भी क्या था, एक साइंटिस्ट हुआ है उनके कार्यकाल में, ठीक है। और उन्होंने दो बुक लिखी है, जो बुक उनके बारे में पूछी जाती है। ब्राह्मीर ने बुक लिखी है that is पंच सिद्धांत। पंच सिद्धांत, ठीक है, पंच सिद्धांत किसने लिखी है आपकी?
पंच सिद्धांत किसने लिखी है? ब्राह्मीर ने लिखी है। और दूसरी बृहद संहिता, हद संहिता, बृहद संहिता और पंच सिद्धांत दो बुक्स इंपॉर्टेंट है जो किसने लिखी है? बराहमिहिर ने लिखी है। तो ये किसके कार्यकाल में थे, किसके कंटेम्प्रेरी थे? गुप्ता एज के अंदर थे ये बराहमिहिर, ठीक है। तो बराहमिहिर के ऊपर दो इंपॉर्टेंट बुक है, one is the Panch Siddhanta and the second one is that is Brihad Samhita, ठीक है। दूसरी कौन सी है आपकी? बृहद संहिता, ठीक है। तो बराहमिहिर और पंच सिद्धांत और बृहद संहिता किसने लिख रखी है दोनों बुक्स? That is Varahamihira ने, ठीक है। उसके बाद तीसरा इंपॉर्टेंट था that is Brahmagupta. तीसरा कौन सा था? That is Brahmagupta. तीसरा था that is Brahmagupta या ब्रह्मगुप्त, ठीक है, ठीक है। तो बेसिकली इसने उस टाइम जो थी वो ग्रेविटी के ऊपर बात की थी। किसके ऊपर? ग्रेविटी। मतलब न्यूटन से भी कई सौ साल पहले ब्रह्मगुप्त जो था उसने ग्रेविटी के ऊपर बात की थी, थी और उसने सिद्धांत दिया था ब्रह्म सिद्धांत। ब्रह्म सिद्धांत कौन सा सिद्धांत दिया था? ब्रह्म सिद्धांत। तो ब्रह्म सिद्धांत किससे रिलेटेड है आपका? That is related with the gravity. तो ग्रेविटी से रिलेटेड जो ब्रह्म सिद्धांत दिया था वो किसने दिया था आपका? ब्रह्मगुप्त ने दिया था, ठीक है। और लास्ट का सबसे important person that is Bhaskar. Bhaskar, मैं फिर बता रहा हूं कि हमारी बहुत सारी सैटेलाइट है जिनके इनके नाम से हम लोग चलाते हैं। इंडिया के जो सैटेलाइट्स हैं वो इनके नाम से गई हैं, भास्कर वन टू के नाम से या आर्यभट्ट, ठीक है। तो भास्कर जो था, ठीक है, इस ये भी क्या था, साइंटिस्ट जो हुआ करता था वो किसका कंटेम्प्रेरी हुआ करता था? गुप्ता के अंदर जो था वो गुप्ता डायनेस्टी के अंदर एक भास्कर हुआ करता था, ठीक। इसकी बुक है एक है आपकी महावा, महावा, महाभास्कर और लघु भास्कर, ठीक है, दो बुक है, इसकी लिखने की जरूरत नहीं है, अदरवाइज इसको याद रखना सिर्फ भास्कर से। डेवलपमेंट हुई, साइंस की डेवलपमेंट हुई थी इस टाइम पीरियड के अंदर। तो ऑटोमेटिकली जब साइंस की डेवलपमेंट हुई और जो और यार यही चीज़ों से क्या था, साइंस की जो डेवलपमेंट इंडिया के अंदर यहीं से होना शुरू हो गई थी। आज हम लोग आसमान मंगलयान की तरफ पहुंच गए तो वो बेसिकली यहीं से शुरुआत होती थी। उसके बाद दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ थी, दूसरा जो दूसरा क्या था वो था आपका वो था आपका लिटरेचर। लिटरेचर वर्क की अगर मैं बात करूं तो लिटरेचर वर्क मैं कल भी करवा चुका हूं वो सारा, जब मैं कल करवा रहा था कालिदास के ऊपर मैंने बात की थी, है ना। कालिदास की मैंने सारी बुक्स लिखा दी थी कल भी, ठीक है, लाइक मेघदूत, मल्लिका, क्या मालविका, ठीक है, क्या कहते हैं उसकी, कल भी बुक थी, ठीक है। तो कल भी मैंने बहुत सारी बुक्स लगाई थी, है ना, रघुवंश वगैरह सारी की सारी बुक्स की मैंने कल बात की थी। तो लिटरेचर वर्क बहुत सारा डेवलप हुआ इसके कार्यकाल के अंदर। बहुत सारे ऐसे राइटर्स थे जो हुए हैं इसके कार्यकाल में। किसके कार्यकाल में? लिटरेचर उसके गुप्ता डायनेस्टी के अंदर। और सबसे इंपॉर्टेंट जो था इसके अंदर कालिदास। कालिदास के ऊपर मैंने कल सारी बुक्स लिखा दी हैं, इसकी मैक्सिमम जितनी बुक्स थी वो मैंने कल लिखा दी थी सारी की सारी बुक्स कालिदास के अंदर। लाइक मुद्रा राक्षस थी, सॉरी मुद्रा राक्षस नहीं, मेघदूत, ठीक है, दत्त की थी। मुद्रा राक्षस किसकी थी? विशाख दत्त की थी। कालिदास की कौन कौन सी थी यहाँ पे? कालिदास की मेघदूत थी, रघुवंश थी, उसी का मालविका अग्निमित्रम थी, ठीक है, उसके बाद अभिज्ञान शकुंतलम थी, ठीक है, उसके बाद ये सारी बहुत इंपॉर्टेंट बुक्स थी जो कालिदास के टाइम में लिखी गई थी, ठीक है। दूसरा विशाख दत्त के ऊपर मैंने बात कर दी थी, विशाख दत्त की मैंने इंपॉर्टेंट बुक बता दी थी आप लोगों को, लाइक मुद्रा राक्षस थी, ठीक है। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट पर्सन है जो इसके कार्यकाल में हुआ था, जैसे शूद्रक। शूद्रक, शूद्रक की इंपॉर्टेंट एक बुक है जिसका नाम है मृच्छकटिकम। क्या नाम है उसका? That is Marichchhatikam, Marichchhatikam, ठीक है, मारिच कट्टिकम बेसिकली, मारिच कट्टिकम ये बेसिकली अर्जुन और आ, उसका शिवजी के बीच में जो एक द्वंद्व हुआ था उसके बारे में पूरी की पूरी बुक लिखी है ये। तो मारिच कट्टिकम बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, पेपर के अंदर आती है, ठीक है, मारिच कट्टिकम, ठीक है, मारिच कट्टिकम। तो ये बुक क्या किसने लिखी है? शूद्रक ने लिखी है। शूद्रक जो था वो किसका कंटेम्परेरी थे, किसके उसमें थे? वो थे आपके गुप्ताज के टाइम में हुआ करता था, ठीक है। तो शूद्रक ने बुक लिखी है that is Marichchhatikam, ठीक है। उसके बाद एक और बंदे का, एक पर्सन का आप लोगों ने नाम सुना होगा जिसका नाम है विष्णु गुप्त, विष्णु शर्मा, विष्णु शर्मा, ठीक है। विष्णु शर्मा, आपने एक बुक पर्सन का नाम सुना होगा जिसने बुक लिखी है पंचतंत्र की कहानियां। क्या लिखा है? पंचतंत्र की कहानियां, पंचतंत्र, पंचतंत्रा। और इसने एक और बुक लिखी है जिसका नाम है हितोपदेश, पंचतंत्रा और दूसरी बुक का क्या नाम है? That is one is Panchatantra and second one is the Hitopadesha. ठीक है, तो मृच्छकटिकम और दूसरी शूद्रक ने लिखी है। विष्णु शर्मा जो इंपॉर्टेंट था वो भी किसके कोर्ट में, किसके कंटेम्प्रेरी हुआ करता था? That is the contemporary of Gupta period के अंदर था ये। ठीक है, उसके बाद एक ऋषि वात्स्यायन थे। ठीक है, ऋषि वात्स्यायन जो थे वो भी किसके कंटेम्प्रेरी थे? वो भी आपके गुप्ता एज के कंटेम्प्रेरी थे ऋषि वात्स्यायन। तो बहुत सारे लोग थे जो उनके कंटेम्प्रेरी थे, मैंने बताया कालिदास, हरिसेन, हरिसेन को हम लोगों ने कल बात की थी, हरिसेन इनके कंटेम्प्रेरी था, कालिदास इनके कंटेम्प्रेरी था, शूद्रक था, ठीक है, उसके बाद धन्वंतरी था, उसके बाद विष्णु शर्मा जी थे, शूद्रक था। तो ऑटोमेटिकली क्या था, ये बहुत सारे लोग थे जिन्हें लिटरेरी वर्क किया था, किसके कार्यकाल के अंदर? गुप्ता पीरियड के अंदर। ठीक है, तो गुप्ता पीरियड के अंदर ये सबसे इंपॉर्टेंट जो काम थे वो ये काम हुए थे लिटरेचर के अंदर। बहुत सारी बुक्स लिखी गई, बहुत सारे कहानियां, स्टोरीज लिखी गई और इसके ऊपर ये सारे का सारा काम हुआ है। ठीक है, तो इसके बाद जो लास्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है इनके कार्यकाल में वो था आपका art and culture. Art and culture की बात करूं तो जो आ, दोनों डेवलपमेंट हुए, वैसे तो हिंदू कल्चर, हिंदू जो टेम्पल थे वो सबसे ज्यादा बने इनके कार्यकाल में, और इनके बुद्धिस्ट जो थे मोनेस्ट्री या बात करूं कि स्टैच्यू वो भी हमें मिले हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो काम किया उन्होंने टेम्पल के ऊपर काम किया। किसके ऊपर काम किया? टेम्पल। मैं बात करूं कि जितने टेम्पल इसके गुप्ता एज के अंदर बने होंगे शायद किसी और एज के अंदर बने ही नहीं है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा टेम्पल डेवलपमेंट हुई थी वो किसके अंदर हुई डेवलपमेंट हुई थी आपकी गुप्ता एज के अंदर हुई थी। और इनका जो स्टाइल था that is known as a Shikhar style. Shikhar style, ठीक है, Shikhar style, Basara style, different different style of architecture होते हैं टेम्पल बनाने के। शिखर स्टाइल के अंदर आप देख सकते हो कि हिंदुओं का मैक्सिमम टेम्पल एक गुफा गर्भगृह बनाया जाता है ना। टेम्पल के अंदर क्या होता है, गर्भगृह बनाया जाता है, उसके ऊपर एक गुंबद होता है, शिखर होता है, उसके नीचे क्या होता है, गर्भ होता है। ठीक है, तो that is known as, जैसे हम लोग किसी मंदिर में जाओ, आप माता चिंतपूर्णी जी माता के मंदिर में जाइए, आप किसी मंदिर में जाइए, आपको क्या गर्भगृह मिलेगा। ठीक है, जहां पे एक मूर्ति रखी होगी भगवान की। ठीक है, तो वो कौन सा स्टाइल होता है, that is known as Shikhar style. कौन सा स्टाइल होता है, that is known as Shikhar style of temple architecture. तो कहा जाता है, क्वेश्चन पेपर के अंदर आता है कि जो शिखर स्टाइल ऑफ टेम्पल था वो किन्होंने स्टार्ट किया था। ठीक है, तो वो किन्होंने स्टार्ट किया था, that is started by Gupta age, या गुप्ता जो थे, ठीक है, उन्होंने स्टार्ट किया था। गुप्ता जो थे वो गुप्ता जो था उनका स्टाइल था, उनका आर्किटेक्चर स्टाइल था, कौन सा, शिखर स्टाइल। एक और हम बात करेंगे बाद में, एक होता बसरा, बसरा टेम्पल स्टाइल और एक द्रविडियन, द्रविडियन स्टाइल। तो बसरा जो था वो नीचे हम साउथ के अंदर बात करेंगे तब बात करूँगा मैं। बसरा जो था वो चालुक्यों का था। चालुक्य डायनेस्टी के जितने भी आप लोगों ने आर्किटेक्चर देखोगे, मंदिर टेंपल देखोगे, वो बसरा थे। मतलब बसरा के अंदर क्या शिखर स्टाइल प्लस जो था वो विमान, विमाना, मतलब दोनों का मिक्सचर, द्रविडियन आर्किटेक्चर और शिखर आर्किटेक्चर दोनों का ही क्या था, एक मिक्सचर था, जिसे हम क्या बोलते थे, बसरा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर। और तीसरा था द्रविडियन आर्किटेक्चर। द्रविडियन आर्किटेक्चर की मैं बात करूँगा तो हम बात करेंगे पलवास। पलवा ने स्टार्ट किया था द्रविडियन आर्किटेक्चर, बाद में उसको अपनी हाइट के ऊपर, उसको जेनिथ के ऊपर लेकर जाने का जो श्रेय जाता है वो इंपीरियल चोलास को जाता है। ठीक है, तो याद रखना जो बसरा आर्किटेक्चर है वो किससे रिलेटेड है, that is related with the Chalukyas. ठीक है, हम बात करेंगे चालुक्य की, तो बात फिर बात करूँगा इसके ऊपर। और जो दूसरा था that is Dravidian architecture. तो द्रविडियन आर्किटेक्चर जो था that is related with the Pallavas. Pallavas के बाद जो नेक्स्ट डायनेस्टी आती है चोलास, वो उनको क्या करती है, जेनिथ के ऊपर सबसे ऊपर लेके जाते हैं। वो सारे टेंपल बनते हैं इसके ऊपर, जहाँ एक महाबलीपुरम का टेंपल है, शोर टेंपल है, तो ये सारे के सारे द्रविडियन स्टाइल के अंदर बने हुए, हम बात करेंगे उनके ऊपर। ठीक है, तो I hope कि आपको समझ आ गया होगा क्योंकि इंडिया के अंदर जितने भी आर्किटेक्चर, मतलब जो द्रविड़ इनका गुप्ताज का आर्किटेक्चर था, वो सारे का सारा जो आर्किटेक्चर था वो किस स्टाइल के अंदर था, शिखर स्टाइल के अंदर था। और इनका जो फेमस टेंपल है that is Vishnu temple. ठीक है, विष्णु टेंपल कहाँ, एक इंपॉर्टेंट टेंपल है इनका Vishnu temple, Vishnu temple at Deogarh, Deogarh Jhansi. कहां पे, झांसी के अंदर। ठीक है, उत्तर प्रदेश के पास दियोगढ़ एक जगह, वहां पे झांसी के अंदर एक इंपॉर्टेंट टेंपल है। दूसरा है ब्रिक टेंपल। दूसरा इंपॉर्टेंट टेंपल कौन सा है, that is brick temple, brick temple. ठीक है, कौन सा है, ब्रिक टेंपल। ठीक है, उसके बाद कहां पे है बीतरी गांव, ये कहां पे आपका बीतरी गांव, बीतरी, बीतरी गांव एमपी के अंदर। बीतरी गांव कहां पे है, एमपी के अंदर है। ठीक है, उसके बाद एक केव पेंटिंग्स है इनकी कुछ। ठीक है, केव नहीं बनाई है इन लोगों ने, इन्होंने केव नहीं बनाई है, याद रखना, इन्होंने केव नहीं है, कोई इन्होंने केव नहीं बनाई है, सिर्फ अजंता एंड बाघ, बाघ केव पेंटिंग की है इन्होंने।
क्या की है? Ajanta and Bagh cave paintings की हैं। तो याद रखना ये दोनों की दोनों ने बनाया कुछ नहीं है, केव कोई नहीं बनाई इन लोगों ने, इन्होंने सिर्फ क्या किया है, बनाई है। ठीक है, एक बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट क्या बोलते हैं, एक स्कल्पचर बनाया हुआ है उदयगिरी, उस पर माउंटेन्स के पास। कहाँ पे उदयगिरी? कहाँ पे? उड़ीसा के अंदर। उदयगिरी कहाँ पे है? उड़ीसा के अंदर। तो वहां पर the great boar, the great boar, great boar या वराह, बराह, बराह समझते हो ना, विष्णु का अवतार था। ग्रेट बोर और द बराह, जो बराह था, बराह किसका अवतार थे? विष्णु जी के अवतार थे। तो वो ग्रेट बोर या वराह के जो एक स्कल्पचर है, स्कल्पचर कहां पे बनाया गया है? That is made in Udayagiri, Udayagiri mountains, जो उदयगिरी पहाड़ियां हैं वहां पे इसका बहुत बड़ा हमें ग्रेट वोर मिला। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये पेपर के लिए। The great वोर या वराह का जो स्कल्पचर है वो किन्होंने बनाया था? वो गुप्ता एज से रिलेटेड है। कहां पे है? उदयगिरी, उड़ीसा के अंदर। ठीक है, उसके बाद बौद्ध के अंदर भी इन्होंने काम किया है। एक इनकी स्टैच्यू मिला था, दो मतलब दो मीटर हाई स्टैच्यू मिला था, ठीक है, भागलपुर डिस्ट्रिक्ट बिहार के अंदर। और दूसरा इसकी दो स्तूपा भी इन लोगों ने बनाए रखे हैं जिनसे पता लगता है, one is related with the Ratnagiri, ठीक है, कौन कौन सी? रतनगिरी और मिहिरपुर, ठीक है, मिहिरपुर और रतन रतनगिरी दो स्टैच्यू स्तूपा बना रखे हैं। कौन सा? रतनगिरी और मिहिरपुर। तो ऑटोमेटिकली ये बहुत सारा आर्किटेक्चर होता है इनके अंदर जो बना पड़ा, जो पेपर में आता है क्वेश्चन। वैसे तो मैंने बताया कि बहुत सारे जितने टेम्पल जो है वो पूरे किसी और राज्य के अंदर नहीं बने होंगे जितने इनके उसके अंदर बने थे। ठीक है, तो ये था आपका इसके अंदर गुप्ता पीरियड के अंदर जो डिफरेंट डिफरेंट डेवलपमेंट हुई, साइंस के अंदर क्या डेवलपमेंट हुई, लिटरेचर के अंदर डेवलपमेंट हुई, आर्किटेक्चर के अंदर डेवलपमेंट हुई, और मंदिर बनाने का एक अलग ही तरीका उन्होंने ईजाद किया था जिसका नाम था शिखर स्टाइल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को तो चाहे अंडरलाइन कर लीजिए। ठीक है, ये बहुत आर्ट एंड जब हम उसकी बात करते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है शिखर स्टाइल, क्योंकि स्टाइल तरीका था। ठीक है, जैसे हिमाचल के अंदर भी बहुत सारे स्टाइल्स के मंदिर आपको मिलते होंगे, ठीक है ना, ठीक है, सतलुज स्टाइल मिलते हैं आप लोगों को, ठीक है, आपको उसके बाद शिखर स्टाइल तो आपको मिलता ही मिलता है, जैसे आ, उसका चंबा के अंदर जो टेम्पल है वो शिखर स्टाइल के टेम्पल है। ठीक है, उसके बाद आपको क्या कहते हैं आपका आ, कौन सी हडिम्बा माता का टेम्पल है, आपका उसका पराशर ऋषि का टेम्पल है। तो ऑटोमेटिकली क्या है वो डिफरेंट स्टाइल्स ऑफ जो टेम्पल है हमें वो वहाँ पे मिलते हैं।
ठीक है, तो यहाँ तक हो गया सारे का सारा। और एक चीज और मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगा कि जो पुराण थे हमारे, जो पुराण का जो कंप्लीट हुए हैं वो भी, वो भी किस, किस पीरियड के अंदर हुए हैं, वो भी आपके जो हैं वो गुप्ता एज के अंदर, गुप्ता पीरियड के अंदर जो है वो इस्टेब्लिश हुए हैं। तो इसको याद रखना, जो पुराण थे वो भी किसके अंदर हो गए हैं, वो भी आपके गुप्ता एज के अंदर कंप्लीट हुए हैं। तो बहुत सारी चीजें थी गुप्ता एज के अंदर। तो गुप्ता एज के अंदर मैक्सिमम इतना ही है, उसके बाद कोई खास चीज़ है नहीं है जो बताने वाली है। हाँ, पढ़ने को तो बहुत सारी चीज़ें जो पढ़ते रहोगे, लेकिन जो क्वेश्चन की बात करूँ तो यही कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो पेपर के अंदर आती हैं। और हुआ क्या कि अपने हम अब थोड़ा सा डिक्लाइन के ऊपर बात करते हैं गुप्ताज की। गुप्ताज की डिक्लाइन की बात करें तो गुप्ता हुआ क्या कि जैसे जैसे उन्होंने आक्रमण करते गए और गुप्ता क्या होते गए, क्या कहते हैं, डिक्लाइन होते गए। गुप्ता क्या होते गए, डिक्लाइन होते गए। और हुआ क्या कि गुप्ता हुनों के एंटर करने से, जैसे उन्होंने एंटर किया तो जो फिड्यूशरीज थे, फिड्यूशरी मतलब जो छोटे छोटे इनके गुप्ताओं के अंदर जो इनके जमींदार काम लोग काम कर रहे थे, इन्होंने अपने आप को अलग कर लिया और अलग राज्यों में डिवाइड करना शुरू कर दिया। तो लास्ट रूलर ऑफ जो गुप्ता डायनेस्टी था that is Vishnu Gupta, ठीक है, Vishnu Gupta is the last ruler. उसकी डेथ के बाद क्या होता है कि छोटे पूरे का पूरा जो है, जो इंडिया वाला हिस्सा था वो छोटे छोटे राज्यों में क्या करना शुरू हो जाता है, डिवाइड होना शुरू हो जाता है, जिसमें इंडिया दो हिस्सों में डिवाइड हो जाती है। एक आपका नॉर्थ वाला हिस्सा, एक कौन सा हिस्सा, नॉर्थ इंडिया, ठीक है, एक नॉर्थ वाला और दूसरा साउथ इंडिया, साउथ इंडिया। तो दो हिस्सों में आपका जो है वो इंडिया कन्वर्ट हो जाता है और दो हिस्सों में जो होता है वो क्या होते हैं, राजे बढ़ने शुरू हो जाते हैं। जो नॉर्थ वाला हिस्सा है वो बहुत सारे छोटे छोटे उसमें राज्यों में कन्वर्ट होना शुरू हो जाते हैं। लाइक यहाँ मैत्रिया, गुजरात के अंदर आपको मैत्रिया मिल जाएगा, मैत्रिया करके किंगडम मिल जाएगा, ठीक है, मैत्रिया, मैत्रिया। यहाँ आपको बंगाल के अंदर गोड मिल जाएगा, यहाँ एमपी के अंदर आपको, ठीक है, मालवा, ठीक है, मालवा करके एक डायनेस्टी मिल जाएगी। या हरियाणा के अंदर आपको पुष्यभूति या वर्धन मिल जाएगी, इसको पुष्यभूति डायनेस्टी भी कहते थे, पुष्यभूति और वर्धन, ठीक है, पुष्यभूति या वर्धन डायनेस्टी मिल जाएगी। यहां पे एक इंपॉर्टेंट डायनेस्टी मिल जाएगी जिसका नाम था कन्नौज। कौन सी? कन्नौज। तो ऑटोमेटिकली आप लोग देख रहे हो कि जो आफ्टर पोस्ट गुप्ता एज थी उसमें क्या हुआ कि जो हमारा नॉर्थ इंडिया था वो छोटी छोटी डायनेस्टी में कन्वर्ट हो गया, लाइक मालवा, गौड़, कन्नौज, या पुष्यभूति या मैत्रिया। मतलब बेसिकली यहाँ पे क्या था, क्योंकि साकास को हरा दिया था, ठीक है, तो यहाँ पे एक नई डायनेस्टी थी जो मैत्रियास करके डायनेस्टी आई बाद में, ठीक है, तो उसने क्या करना शुरू कर दिया, वो इंडिया के अंदर आई ठीक है, मतलब यहाँ पे हुई। और साउथ की बात करूं तो साउथ में दो मेन डायनेस्टीज, कितनी? साउथ के अंदर दो मेन डायनेस्टी, इस वाले एरिया पे जो था और इस वाले एरिया पे दो मेन डायनेस्टी। यहाँ पे थे आपके चालुक्य, कौन से थे? इस वाले एरिया पे जो रूल कर रहे थे, इस महाराष्ट्र आपका, गुजरात आपका, महाराष्ट्र, गुजरात में तो चलो ये मैत्रियास थे, महाराष्ट्र आपका, उसके बाद एमपी लोअर वाला और कर्नाटका वाला जो ऊपर वाला हिस्सा था, यहाँ पे कौन कर, कर रहे थे आपके? चालुक्यस। कर्नाटका, एम महाराष्ट्र और अपना लोअर गुजरात हो गया, या एमपी वाला, लोअर एमपी वाला हिस्सा था, उसमें कौन कर रहे थे रूल? That is Chalukya. और उसके जो नीचे थे that is known as the Pallavas, Pallavas, ठीक है। तो दो लोग थे, चालुक्य, दूसरा पल्लव, समझा गया? तो दो लोग इंपॉर्टेंट थे यहाँ पे, एक चालुक्य और दूसरे थे वो पल्लव थे। तो हुआ क्या कि साउथ इंडिया के अंदर जो दो मेन डायनेस्टी उभर के आई, ठीक है, तो बाताकातास को, जो बाताकाता डायनेस्टी को खत्म किया चालुक्य ने, ठीक है, बाताकाता इंडस्ट्री को किसने खत्म कर दिया? चालुक्य को। और जो नीचे चेर चूर वगैरह थे उनको किसने खत्म कर दिया? पलवा ने। तो पलवा जो थे वो तमिलनाडु वाले एरिया पे थे, ठीक है, तमिलनाडु जो एरिया था उसमें कौन रूल कर रहे थे? पल्लव जो थे वो रूल कर रहे थे। इसलिए जो इंडिया था वो इन हिस्सों में, आप देखो मैंने क्या बोला, जब मैं स्टार्टिंग की थी मैंने क्या बोला कि इंडिया की जो हिस्ट्री है वो कुछ इस तरीके से रही है, ठीक है। एक राजा, एक मेन ताकत आती है और पूरी इंडिया को कैप्चर कर लेती है, उसको फिर क्या करती है, पूरी इंडिया को कैप्चर करती है, उसके ऊपर रूल करती है। लेकिन उसके आने वाले जो लोग होते हैं वो इतने सक्षम नहीं होते हैं कि उसको कंट्रोल कर पाओ, तो जो साथ वाले उसके अंदर जो लोग काम कर रहे थे उस चीज़ का बेनिफिट उठा लेते हैं और क्या होता है वो अपने आप को एक अलग राजा घोषित कर देते थे और उनसे अलग हो जाते थे। तो गुप्ता के बाद भी कुछ ऐसा हुआ, पहले मौर्यन के बाद ऐसा हुआ, उसके बाद क्या हुआ, गुप्ता के बाद, गुप्ता ने पूरा इंडिया को कवर किया, उसके बाद क्या हुआ, गुप्ता के बाद उनके छोटे छोटे प्रोड्यूसर्स थे, उनके जो लैंडलॉर्ड थे या जमींदार थे, उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, उन्होंने अपने आप को अलग से एक राजा घोषित करना शुरू कर दिया और ये अलग अलग राजा जो थे वो बने, ठीक है। तो क्या हुए, ये अलग अलग राजा जो थे बने और यहीं से शुरू होती है आपकी जो नई डायनेस्टी। उसके बाद क्या होता है, ये जो छोटी छोटी डायनेस्टी थी इनको ये सारी की सारी कौन, पुष्यभूति जो थे इसकी डायनेस्टी क्या कर लेती है, कवर कर लेती है और नॉर्थ इंडिया के अंदर एक मेन डायनेस्टी उभर के आती है जिसका नाम था वर्धन, वर्धन डायनेस्टी। याद रखना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वर्धन डायनेस्टी क्या होता है कि इन सभी को जीत लेती है, वर्धन डायनेस्टी जीत लेती है किसको, नॉर्थ इंडिया के अंदर जितने भी राजे थे इनको रूल शुरू कर देते हैं, इनको जीत लेती है और वर्धन डायनेस्टी स्टार्ट होती है। और वर्धन डायनेस्टी फिर किसकी स्टैब्लिशमेंट थी, कन्नौज को अपनी कैपिटल बनाती है, फिर ये सभी को जीतती है। लेकिन याद रखना जो वर्धन डायनेस्टी है वो नर्मदा तक ही रहती है, नर्मदा से आगे निकल नहीं पाती है। कौन सी नदी, नर्मदा रिवर से आगे नहीं निकल पाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर के लिए, तो याद रखना कि नर्मदा रिवर थी जहाँ तक जो वर्धन डायनेस्टी थी वो फैली हुई थी। वर्धन डायनेस्टी कहाँ तक फैली हुई थी? नर्मदा तक फैली हुई थी। और नर्मदा डायनेस्टी के बाद नर्मदा नदी से आगे वो नहीं निकल पाई थी। क्यों नहीं निकल पाई थी? जब हम इसके ऊपर बात करेंगे तब मैं बात करता हूँ। ठीक है, तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि जो इंडिया थी आफ्टर या पोस्ट जो गुप्ता से, उसके बाद दो हिस्सों में डिवाइड हो जाती है। ठीक है, दो हिस्सों में डिवाइड हो जाती है गुप्ता। ठीक है, सॉरी पोस्ट गुप्ता के बाद इंडिया जो दो हिस्सों में, एक नॉर्थ इंडिया और दूसरा साउथ इंडिया। यहाँ पे जो होती है वो वर्धन डायनेस्टी होती है, वर्धन डायनेस्टी। और यहाँ पे जो होता है that is known as, दो हिस्सों में होती है, वन is Chalukya और पल्लव, पल्लवास। ठीक है, तो दो चालुक्य और पल्लवास कहाँ पे होते हैं? साउथ इंडिया के अंदर होते हैं। और नॉर्थ इंडिया के अंदर आपके कौन से होते हैं? आपके वर्धन डायनेस्टी की बात करते हैं। ठीक है, तो चलो पहले वर्धन डायनेस्टी को समझने की कोशिश करते हैं क्या थी और क्या हुआ इसके कार्यकाल में। ठीक है, तो जो पहला हमारा रहेगा वो हम बात करेंगे वर्धन डायनेस्टी के ऊपर। तो सबसे पहले वर्धन डायनेस्टी को समझते हैं और वर्धन डायनेस्टी के बाद समझते हैं कि ये किस तरीके से डेवलपमेंट हुई और डिक्लाइन किस तरीके से हुई। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे वर्धन डायनेस्टी की। यहाँ पे हम बात करते हैं वर्धन डायनेस्टी की, या पुष्यभूति डायनेस्टी भी कहा जाता है इसे। क्या कहा जाता है? पुष्य, पुष्यभूति और वर्धन डायनेस्टी भी कहा जाता है। ठीक है, पुष्यभूति और वर्धन डायनेस्टी के बारे में समझने से पहले मैं आपको मैं बता दूँ, आपको ना एक स्टोरी समझनी पड़ेगी, हुआ क्या था, कैसे इनका राजपाट शुरू होता है। अब मैं सिर्फ नॉर्थ इंडिया की बात करूँगा। किसकी बात करूँगा? अब मैं सिर्फ नॉर्थ इंडिया की बात करूँगा। नॉर्थ इंडिया की मैं बात करूँ तो यहाँ पे गुजरात के अंदर मैंने बताया मैत्रियास थे, बंगाल के अंदर कौन थे? गौड़ थे, और यहाँ पे कौन थे? यहाँ पे थे मालवा, यहाँ पे थे कन्नौज, यूपी के अंदर थे कन्नौज। ठीक है, और यहाँ हरियाणा के पास थी एक, हरियाणा के पास कौन थे? एक थे आपके that is Pushyabhuti. यहाँ पे कौन थे? पुष्यभूति। तो आपने देखा होगा कि, कि छोटे छोटे राज्य थे, मतलब ये आप यहाँ अपने रूल कर रहे थे, ये अपने रूल कर रहे थे, ये अपने रूल कर रहे थे, ये अपने रूल कर रहे थे, कोई फर्क नहीं, क्योंकि ये पोस्ट गुप्ताज की बात करूँ, गुप्ताज के बाद था जो नॉर्थ इंडिया इस तरीके से टूटा। अब क्या था कि जो पुष्यभूति था इसने थानेश्वर में, ये कौन सी जगह थी? थानेश्वर, थानेश्वर, पुष्यभूति डायनेस्टी कहां पे थी? थानेश्वर।
थानेश्वर, हरियाणा। थानेश्वर कहां पे? हरियाणा के अंदर जो पुष्यभूति था उसकी डायनेस्टी हुआ करती थी। इसके तीन बच्चे थे, स्टोरी सुनना, इनके तीन बेटे थे, दो मतलब दो बेटे थे और एक बेटी थी। एक का नाम था राज्यवर्धन, एक कौन था? राज्यवर्धन, राज्यवर्धन, दूसरा था हर्षवर्धन और तीसरी बेटी थी जिसका नाम था राजश्री। तीसरी कौन थी? तीसरी बेटी थी इनकी और इसका नाम था राजश्री। ठीक है, तो जो राजश्री होता है, ठीक है, तो राजश्री जो होती है इसकी शादी कहां पे हो जाती है? कन्नौज डायनेस्टी में। जो कन्नौज का राजा था जिसका नाम था ग्रहवर्मन, कन्नौज का राजा था जिसका नाम था ग्रह, ग्रहवर्मन। ठीक है, ग्रहवर्मन के साथ किसकी शादी होती है? पुष्यभूति की बेटी राजश्री की शादी हो जाती है कहां पे? ग्रहवर्मन के साथ। अब इसकी शादी इसके साथ होती है। ठीक है, कन्नौज उस टाइम में एक, कन्नौज एक सेंटर पॉइंट बन गया था। हर कोई किसको ले पाना चाहता था? कन्नौज को, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है गंगा यमुना मैक्सिमम रिवर का एक था और अच्छे रिसोर्सेज होने की वजह से एक फेमस साइट हो गई थी उस टाइम राजा करने के लिए। हर कोई चाहता था, सिर्फ सेंटर पॉइंट था वो कौन सा हो गया था? कन्नौज हो गया था। हर कोई चाहता था इस कन्नौज को अचीव करना, इस कन्नौज को पाना। ठीक है, तो हुआ क्या कि मालवा का राजा ये और ये आपस में मिले, इन दोनों में क्या हुई? दोस्ती हुई। इन दोनों में क्या था? दोस्ती थी। और दोनों ने क्या सोचा इस कन्नौज को पाने के लिए। तो अब मेन जो था ये मालवा का राजा, ये इसके ऊपर हमला करना चाहता था और इसकी, और इसको सपोर्ट किसकी थी? इसकी। तो मालवा के राजा को सपोर्ट किसकी थी? गौड़ डायनेस्टी। जो बंगाल के अंदर गौड़ डायनेस्टी थी उसको, उसकी जो थी वो, वो था, मतलब साथ था इसका। तो मालवा क्या करता है? अटैक करता है किसके ऊपर? कन्नौज के ऊपर। मालवा क्या करता है? जो मालवा का राजा होता है जिसका नाम था, आ, क्या नाम था उसका, इसका नाम मालवा का राजा था जिसका नाम था देवगुप्ता। यहां पे देवगुप्ता और यहां पे शशांक, शशांका। ठीक है, तो दो लोग क्या करना है, देवगुप्ता, शशांका। तो आप लोगों को चार राजे पता लग गए, एक पुष्यभूति यहाँ पे, ग्रहवर्मन यहाँ पे, शशांक यहाँ पे और देवगुप्ता। तो शशांक और देवगुप्ता जो थे वो दोस्त थे। उसने क्या कर दिया, देवगुप्ता उसकी रानी थी, बेटी थी राजश्री, इसको क्या कर लिया, बंदी बना लिया। ठीक है, तो देवगुप्ता ने क्या किया, ग्रहवर्मन को आपका ग्रहवर्मन को बंदी बना लिया। अब हुआ क्या, अब ये देवगुप्ता कहाँ पहुँच गया, यहाँ पहुँच गया देवगुप्ता, और देवगुप्ता ने इसको अपने कब्जे में ले लिया। अब जब ये बात पुष्यभूति को पता लगी, मतलब इस वर्धन डायनेस्टी की पता लगी, तो जो पहला राजा बना वो कौन सा बना, क्योंकि राजा किसने बनना था, राजवर्धन ने बना था, बड़ा वो था। तो राजवर्धन को बना तो राजवर्धन ने क्या कर दिया, अटैक किया किसके ऊपर, इसके ऊपर। उसने अटैक किया कन्नौज के ऊपर, और उसने इस देवभूति को क्या कर दिया, देवभूति को मार दिया, देवभूति को हरा दिया इसने, ठीक है, और अपनी बहन को छुड़ा लिया यहाँ से। अब बहन को तो छुड़ा लिया, लेकिन शशांक ने पीछे से हमला कर दिया। शशांक ने क्या कर दिया, उसके अटैक किया किसके ऊपर, राजवर्धन के ऊपर, और इसने राजवर्धन को मार दिया, ठीक है। अब क्या हो गया, जो ये मालवा था, मालवा था और ये ये कन्नौज था, वो किसके पास चला गया, गौड़ के पास, ठीक है, क्योंकि मालवा का राजा पहले ही मर चुका था। कन्नौज को राजवर्धन को मारने के बाद, राजवर्धन को मारने के बाद कन्नौज वाला हिस्सा भी किसके पास चला गया, शशांक के पास चला गया। किसके पास चला गया, शशांक के पास चला गया। अब उसके बाद जो दूसरा था जिसका नाम था हर्षवर्धन, हर हर्षवर्धन क्या करता है, हर्षवर्धन की एज उस टाइम होती है सिक्सटीन ईयर, सोलह साल की एज होती है हर्षवर्धन की, और वो सोलह साल की एज में क्या करता है, अटैक करता है इसके ऊपर और इसको मार देता है। किसको मार देता है, शशांक को मार देता है। तो ऑटोमेटिकली क्या हुआ, इसका राजा भी मर गया, इसका राजा भी मर गया, इसका भी मर गया, ठीक है, तो तीनों मर गए। अब क्या होता है, हर्षवर्धन जो होता है वो कन्नौज को जीत लेता है, अपने कब्जे में कर लेता है, और कन्नौज को क्या बनाता है, कैपिटल। कन्नौज को क्या बनाता है, कैपिटल बनाता है। कौन, हर्षवर्धन। हर्षवर्धन ने क्या बनाया, अब हर्षवर्धन ने कैपिटल बनाया कन्नौज को। मतलब कन्नौज भी उसके पास चला गया, ये थानेश्वर तो उनके पास था, खुद की डायनेस्टी थी, गौड़ वाले उन्होंने जीत लिए, और ये तो ऑटोमेटिकली जो नॉर्थ इंडिया था वो हर्षवर्धन ने क्या कर लिया, ये वाला हिस्सा वो जीत लिया ऑटोमेटिकली। तो आपको शायद स्टोरी समझ आई होगी। तो इस तरीके से जो नॉर्थ इंडिया था द्वारा फिर किसके पास चला गया, द्वारा फिर जो चला गया वो हर्षवर्धन के पास चला गया। द्वारा किसके पास चला गया, हर्षवर्धन के पास चला गया। और इस तरीके से फिर स्टेब्लिशमेंट होती है किसकी, वर्धन डायनेस्टी की। तो समझ आ गया आपको कि वर्धन डायनेस्टी की जो स्टेब्लिशमेंट होती है, ठीक है, वर्धन डायनेस्टी या पुष्यभूति की जो स्टेब्लिशमेंट होती है, वर्धन या पुष्यभूति की स्टेब्लिशमेंट होती है वो होती है। और यहाँ पे जो कैपिटल होती है वो कन्नौज, कन्नौज से कैपिटल होती है। कन्नौज में क्या होता है, कन्नौज इसकी कैपिटल हुआ करती थी किसकी, वर्धन डायनेस्टी की। और इसने आज जो राज्य पार हम बात करेंगे यहाँ पे बंगाल इसने जीत लिया, गौड़ को जीत लिया, नीचे मालवा को जीत लिया, थानेश्वर इनका खुद का था, कन्नौज को इन्होंने वहां से छुड़वा लिया था। तो ऑटोमेटिकली इन सभी एरिया को कवर करके इनका बड़ा रियासत शुरू होती है, बड़ी डायनेस्टी की शुरुआत होती है, जिसका नाम था आ, क्या नाम था जिसका, वर्धन डायनेस्टी या ठीक है, या पुष्यभूति या वर्धन डायनेस्टी, जिसको मेन राजा था उसका नाम था हर्षवर्धन।
Harshvardhan. Harshvardhan is the main ruler, ठीक है, जो 16 साल की एज में रहता है, अप्रोक्सीमेटली 41 ईयर, मतलब 606 ईस्वी में एडी में ये राजा बनता है, 606 एडी में रूल करता है इंडिया के अंदर, और अप्रोक्सीमेटली 647, 647 एडी तक क्या करता है, ये रूल करता है, ठीक है। 647 मतलब 40 ईयर्स, 40 ईयर का रूल करता है। 40 ईयर के अंदर इसने पूरे का पूरा जो नॉर्थ इंडिया था इसको अपने कब्जे में कर लिया था। इसने साउथ एक्सपेडिशन की बात की, साउथ के अंदर भी अपने आप को राज को इंक्रीज करने के लिए गया, लेकिन नर्मदा नदी के किनारे, नर्मदा रिवर के किनारे ये चालुक्य किंग, चालुक्य किंग जिसका नाम था पुलकेशियन टू, पुलकेशियन सेकंड, इससे हार जाता है। किससे हार जाता है? नर्मदा रिवर के किनारे चालुक्य जो राजा था पुलकेशियन द्वितीय, उससे हार जाता है। तो फिर वो उसका जो राजपाट कहां तक रह जाता है, वो आपका नर्मदा रिवर तक रह जाता है, ठीक है। कहां तक रह जाता है? नर्मदा रिवर। याद रखना, एक अपनी जिंदगी की एक बैटल हारता है और वो बैटल कहां पे आता है? नर्मदा रिवर के किनारे। किसके? चालुक्य किंग पुलकेशियन सेकंड से। तो पुलकेशियन सेकंड से हारने के बाद फिर ये आगे एक्सपीडिशन नहीं करता, उसके आगे वो नहीं बढ़ता है, ठीक है। तो इसकी एकमात्र हार थी जहां पे ये इसकी होती है। उसके बाद हम बात करें तो अब इसके थोड़ा कार्यकाल की बात करें, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे इसके कार्यकाल के दौरान, ठीक है। तो इसके कार्यकाल में एक तो सबसे फेमस इसका कोर्टियर हुआ करता था, एक पोइट हुआ करता था जिसका नाम था बाणभट्ट। इसका एक कोर्टियर हुआ करता था बाणभट्ट, बाणभट्ट हुआ करता था। इसने बुक लिखी है हर्षचरिता, हर्ष चरिता। इसने एक बुक लिखी है जिसका नाम क्या है, इस बुक का नाम है हर्षचरिता, ठीक है। तो बाणभट्ट ने बुक लिखी है जिसका नाम है, ठीक है, जिसका नाम है हर्षचरिता। और दूसरा, इसके कार्यकाल में एक चाइनीज ट्रेवलर आया था। इसके कार्यकाल में कौन आया था? इसके कार्यकाल में जो था एक चाइनीज ट्रेवलर आया था और उस चाइनीज ट्रेवलर का नाम था ह्युआन टी सांग।
ह्युआन टी सांग, ठीक है। ये एक बुद्धिस्ट मोंक हुआ करता था ह्युआन टी सांग, और ये बुद्धिस्ट मोंक कहाँ पे आया था आपका? ये चाइना से एंटर किया था और इसने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था सी यू की। ये इंपॉर्टेंट बुक है, सी यू की। ह्युआन टी सांग ने एक बुक लिखी थी, आ, ठीक है, इसने बुक लिखी थी जिसका नाम था सी यू की, तो इसको याद रखना। ये ह्युआन टी सांग ये बाद में चालुक्य की डायनेस्टी के अंदर भी गया, चालुक्य के पास भी गया, और चालुक्य के पास जाने के बाद चालुक्य में गया था, उस, उनके बारे में भी इसने काफी कुछ लिखा है। लेकिन ह्युआन टी सांग किसके दरबार में आया था? सबसे पहले आ, राजा हर्षवर्धन के कार्यकाल में आया था और उसने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था सी यू की। ये पहले हिंदू, लास्ट हिंदू रूलर था, इसने भी बुद्धिज्म को अपना लिया था। इसने भी किसको अपना लिया था? बुद्धिज्म को। बुद्धिज्म कौन सा? महायान, महायान को अपना लिया था, महायान बुद्धिज्म को अपना लिया था किसने? हर्षवर्धन ने। तो याद रखना जो हियांग टीसांग था ये आया था आपका, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज और है इसके ऊपर जो आपको याद रखनी है, ठीक है। तो इसके ऊपर इसने ना जो अब हुन इंडिया के अंदर इन्वेड किए थे, किन्होंने इन्वेड किया था? जब हुन इंडिया के अंदर आए थे तो उन्हें नालंदा यूनिवर्सिटी को भी डिस्ट्रॉय किया था, ठीक है। तो किसको डिस्ट्रॉय किया था? नालंदा यूनिवर्सिटी को। तो उसने नालंदा यूनिवर्सिटी को रिवाइव किया था दोबारा से। नालंदा यूनिवर्सिटी को क्या किया था? रिवाइव किया था दोबारा से। नालंदा को सबसे इंपॉर्टेंट जो था रिवाइव किया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूनिवर्सिटी को रिवाइव किया, बनाया किसने था पता आपको? उसके बाद इसके क्या किया गया था? नालंदा को उसने क्या कर दिया था बाद में रिवाइव किया था, ठीक है। उसके बाद ये अब जो पुष्य इसकी वर्धमान जो था, ये जो कहना हर्षवर्धन जी थे, हर्षवर्धन के बारे में एक और इंपॉर्टेंट थी, एक अच्छा राइटर भी था, ठीक है, एक अच्छा राइटर भी था और उसने तीन प्ले लिखे हुए हैं, थ्री प्ले, तीन प्ले लिखे हुए हैं। एक का नाम है Nagananda, Naga Nanda, second one is the Ratnavali, third one is the Nagananda, Ratnavali और प्रियदर्शी, प्रियदर्शिनी। तो तीन इंपॉर्टेंट प्ले जो हर्षवर्धन ने लिखे हुए, one is the Nagananda, second one is the Ratnavali and the third one is Priyadarshi.
हाँ प्रियदर्शिनी, ठीक है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट प्ले हैं जो किसके बारे में बात करते हैं, जो आपके इसके बारे में बात करते हैं अपना हर्षवर्धन के बारे में, ठीक है। तो हर्षवर्धन जो था, ये इंपॉर्टेंट चीजें जो हर्षवर्धन के कार्यकाल में हुई हैं, ठीक है। उसके बाद इसका, अब इसके क्या थे, हर्षवर्धन के दो बेटे थे जिनको मार दिया जाता है, दो बेटे थे इसके भी और एक बेटी थी, ठीक है। तो बेटी जो थी हर्षवर्धन, बेटों को तो मार दिया, बेटी की जो शादी होती है वो मैट्रिमोनियल रिलेशन किसका एस्टेब्लिश किया जाता है, वो मैट्रिमोनियल रिलेशन जो होता होता है वो गुजरात के अंदर ना, गुजरात के अंदर जो बेस्ट आपका सौराष्ट्र वाला एरिया हुआ करता था, सौराष्ट्र वाला गुजरात या सौराष्ट्र वाला जो एरिया हुआ करता वहां पे एक हुआ था बल्लभी किंगडम, वल्लभी किंगडम हुआ करता था, ठीक है, वल्लभी किंगडम हुआ करता था। तो पहले तो हर्षवर्धन ने इसको हराया था, इसके राजा को, बाद में फिर क्या हुआ था, इसके साथ अपनी जो बेटी थी उसकी शादी कर दी थी वल्लभी किंगडम के साथ, तो मैट्रिमोनियल रिलेशन भी स्टेब्लिश किए थे इसने, ठीक है। तो ये भी तो ऑटोमेटिकली जो गुजरात वाला हिस्सा था, जो पूरा नॉर्थ इंडिया वाला हिस्सा था, इन लोगों ने जीत लिया था। और इसी जीतने के साथ क्या हुआ था आपका, जो इंडिया के अंदर ये स्टेब्लिश हुई वर्धन। अब वर्धन के डिक्लाइन की बात करूं तो कोई वर्धन का कोई वो था नहीं, बारिश था नहीं, इस वजह से फिर क्या हुआ, जैसे वर्धन की डेथ होती है, हर्षवर्धन की डेथ होती है, उसके बाद फिर ये दोबारा से छोटे छोटे राजपूत राजाओं में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। इसके बाद फिर जो हमारी डेवलपमेंट होती है नॉर्थ के अंदर वो राजपूत किंग की होती है। This is the last Hindu ruler मैं बात करूं कि लास्ट जो हिंदू रूलर की मैं बात करूं या ब्राह्मण रूलर जो था वो यही था। इसके बाद फिर राजपूत इंडिया के अंदर की डेवलपमेंट होती है, तो राजपूत किंगडम की डेवलपमेंट होती है, उसके बारे में हम नॉर्थ इंडिया के ऊपर बात करेंगे, ठीक है। तो ये लास्ट रूलर था जिसके ऊपर मेन थी। उसके बाद आपका बात होती है वो हम बात करते हैं राजपूत रूलर्स की। तो इसके बाद हम बात करेंगे राजपूत रूलर्स की, ठीक है। उसके बाद अगर हम, ये तो था वर्धन डायनेस्टी के ऊपर, ठीक है। जो कल का लेक्चर रहेगा, कल का हमारा जो लेक्चर है वो हम साउथ इंडिया के ऊपर बात करेंगे। साउथ इंडिया के साथ साथ हम डेवलपमेंट करेंगे जो बाकी चीज़ें रह गई हैं, ठीक है। साउथ इंडिया की बात करूं, आज आपको थोड़ा सा बात कर लेते हैं साउथ इंडिया के ऊपर। साउथ इंडिया की अगर मैं बात करूं तो मैंने पहले बता दिया, साउथ इंडिया दो हिस्सों में डिवाइड हुई थी आपकी, ये एक चालुक्य थे और दूसरे पल्लव, पल्लवाज। ये दोनों कंटेम्प्रेरी ऑफ किसके थे, हर्षवर्धन के। दोनों किसके कंटेम्प्रेरी थे, हर्षवर्धन थे, ठीक है। इनकी जो कैपिटल हुआ करती थी बदामी हुआ करती थी, बदामी या बतापी, ठीक है, बदामी या बतापी जो हुआ करती थी वो कैपिटल हुआ करती थी किसकी, हर्षवर्धन की, ठीक है। मतलब सही, चालुक्य की जो कैपिटल हुआ करती थी वो क्या हुआ करती थी, बदामी हुआ करती थी, ठीक है। उसके बाद जो आपके पल्लवास थे, इनकी जो कैपिटल हुआ करती थी वो कांची हुआ करती थी। कौन कौन सी कैपिटल हुआ करती थी? कांची हुआ करती थी या कांचीपुरम हुआ करती थी। तो इसके ऊपर बात करेंगे, नरसिम्हा वन की बात करेंगे, या पुलकेशियंस की बात करेंगे, तो सारे के सारा बहुत सारे, ये बेसिकली आर्किटेक्चर के लिए फेमस है सारे के सारे। ये लोग जहाँ से जो क्वेश्चन पुट होते हैं, यहाँ से जो मेन क्वेश्चन पुट होते हैं वो आर्किटेक्चर के होते हैं। आर्किटेक्चर कहाँ से क्वेश्चन पुट होते हैं? आर्किटेक्चर के बहुत सारे क्वेश्चन पुट होते हैं, जैसे ममलीपुरम या महाबलीपुरम, जिसके आप लोग सुनते हैं, महाबली ममलीपुरम या महाबलीपुरम। शोर टेम्पल की बात करूंगा तो पलवस की बात होगी, ऐहोल टेम्पल या मंदिरों की बात करूंगा तो मैं बात करूंगा ना, डिफरेंट स्टाइल, द्रविड़ियन स्टाइल इन्होंने शुरू किया था, उसके बाद अब बसरा स्टाइल इन्होंने शुरू किया था। तो there is different types of architecture जो साउथ के अंदर डेवलप हुआ वो इन्हीं की देन थी। इन लोगों ने ये करते हैं, बाद में राष्ट्र चोलास करते हैं, फिर राष्ट्रकूट्स करते हैं ना। अजंता एलोरा की गुफाएं आपको पता ही होंगी, वो कभी सातवाहन से शुरू होती हैं और बाद में बनती बनती फिर चालुक्य बनाते हैं, बाद में राष्ट्रकूट्स बनाते हैं। तो बहुत सारी डेवलपमेंट है इनके टाइम में, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम पढ़ेंगे कल वाले लेक्चर में। I hope कि आज का जो लेक्चर है वो समझ आया होगा किस तरीके से डेवलपमेंट हुई और किस तरीके से जो सारे का सारा जो काम हुआ आ, इंडिया, नॉर्थ इंडिया के अंदर, ठीक है। और पोस्ट डिक्लाइन ऑफ पोस्ट था ये, तो ये सब चीज़ें थी आज के लेक्चर के अंदर, ठीक है। कल हम करेंगे साउथ इंडिया और उसके बाद के जो development of Rajput kingdoms in India, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही क्लास। कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं। एजिलाइट उन्ना के अंदर आप जाइए, आप दोबारा से अपना पूरे के पूरे लेक्चर पुराने वाले देख सकते हैं। रोज मैं इस चीज़ को बोलता हूँ। हाँ, लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए करिए अगर आपको अच्छा लगता है, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगता हो, आपको लगता हो कि चीज़ अच्छी करवाई जा रही है, आपके मतलब की चीज़ें, तो लाइक एंड शेयर कर दी, कर दीजिए। हमारे लिए मोटिवेशन रहेगा और बाकी लोगों के लिए हेल्प हो जाएगी जो लोग आगे की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, thank you so much.